वैशाली जिले के Hajipur Samastipur Highway बहुआरा में जाम लगा दिया गया और आगजनी करके लोगों ने जाम और आक्रोश का प्रदर्शन किया। हत्या के विरोध में इस जाम को लगाया गया। एक सप्ताह पूर्व बस स्टैंड संचालक जितेंद्र राय को गोली मार दी गई थी, जिसके एवज में उनकी इलाज के दौरान मौत हो गई और बीती कल रात इस मौत के बाद लोगों का आक्रोश भड़क गया और लोगों ने हाईवे जाम कर दिया, जिसके कारण यातायात ठप हो गया। एक सप्ताह पहले की बात है जब पिछले शनिवार को महादेव बस पड़ाव बहुआरा में ही बस स्टैंड के संवेदक और संचालक जितेंद्र राय को गोली मार दी गई थी, जिनका इलाज पटना के एक निजी अस्पताल में चल रहा था। बीते कल शाम इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई, जिसके बाद लोगों का गुस्सा फूट पड़ा और बीते शाम से ही सड़क पर आकर लोग इसका जमकर विरोध प्रदर्शन करने लगे और यातायात परिवहन सेवाओं को ठप कर दिया। बीते शाम लोगों ने समस्तीपुर हाजीपुर स्टेट हाईवे को आगजनी करके जाम कर दिया, जिसमें आवागमन पूरी तरह से ठप हो गया। आपको बता दें कि गोली मारने के बाद बस स्टैंड के पूर्व संचालक मोहम्मद सज्जाद समेत चार नामजद और चार अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था, लेकिन अब तक उसमें कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। इतना ही नहीं, लोगों ने बताया कि अब हाल फिलहाल ही जितेंद्र राय के टेंडर के माध्यम से बस स्टैंड के संचालक बने सोमवार को बस स्टैंड के नए संवेदक द्वारा नई व्यवस्था का उद्घाटन होना था, मगर उससे दो दिन पूर्व ही शनिवार को उनको गोली मार दी गई। घटना के एक सप्ताह बीत जाने के बावजूद पुलिस की जो अभी तक की प्रतिक्रिया है या उस पर जो एक्शन लिया गया है, उससे लोग बिल्कुल संतुष्ट नहीं हैं। अब तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। लोगों को आशंका है कि बस स्टैंड संचालक को लेकर ही हत्या की गई है और इसमें पुलिस की मिलीभगत पर भी लोग सवाल उठा रहे हैं। चार नामजद अभियुक्त होने के बावजूद अब तक पुलिस के हाथ खाली क्यों हैं, ये एक बेहद गंभीर सवाल है जो लोगों को खटक रहा है। इसी बात से नाराज लोगों ने बीते रात समस्तीपुर हाजीपुर स्टेट हाईवे को बहुआरा के पास जाम कर दिया। ये घटना, ये जाम की पूरी घटना पिछले शुक्रवार के शाम की है और इसके बाद लोगों में आक्रोश देखा जा रहा है। गिरफ्तारी की लोग मांग कर रहे हैं। लोगों का आक्रोश इतना अधिक है कि पुलिस भी घटनास्थल पर पहुंचने से कतरा रही है। जाम लगभग डेढ़ से दो किलोमीटर दूर खड़ी गाड़ियों को भी मुश्किल में डाल रही है। हालांकि पुलिस के वरीय अधिकारियों को इसकी सूचना दे दी गई है। साथ ही स्थानीय जनप्रतिनिधियों को भी बुलाया गया है ताकि मामले को शांत कराया जा सके और सड़क को खोला जा सके। फिलहाल आप देख रहे थे Prakashvaani को। इस मामले के बारे में आपकी क्या राय है, आपकी क्या जानकारी है, आप हमें कमेंट में जरूर बता सकते हैं। देखते रहिए Prakashvaani.